नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel the cricket solutions. The cricket solutions में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो ये ओवरसीज प्रोफेशनल प्लेयर्स होते हैं वो county cricket में जब जाते हैं तब कौन से कौन से tournament में वो खेलते हैं। और वीडियो शुरू करने के पहले ये भी कहना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब उसे जरूर कर ले। तो चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहली tournament county championship. County championship जो होती है वो डेज tournament होती है, जैसे हमारी रणजी ट्रॉफी होती है चार दिन की, सेम सेम एज that. उसमें रेलीगेशन और प्रमोशन होता है कि मतलब दो दो टीम्स जो है वो डिवीजन टू में चली जाएंगी, जो वहां की चैंपियन और रनर अप टीम है जो मैक्सिमम पॉइंट्स पे है वो प्रमोट हो जाएंगी। तो ये एक सबसे पहली इंपॉर्टेंट tournament और ये सबसे इंपॉर्टेंट tournament मानी जाती है county cricket में, क्योंकि हमने देखा है कि England का रेड बॉल cricket कितना फेमस है पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि लोग कहते हैं कि अगर आपने England में रन किए वो भी रेड बॉल के अगेंस्ट में तो आप डेफिनेटली बहुत अच्छे क्रिकेटर हो। तो County Championship जो थी वो थी हमारी पहले tournament जिसमें ये ओवरसीज प्रोफेशनल प्लेयर्स खेलते हैं। दूसरी tournament दूसरी tournament जो होती है वो फिफ्टी ओवर की होती है जिसका नाम है रॉयल लंदन चैंपियनशिप, ठीक है, जो, जो वनडे जो जो वनडे tournament होती है। तो इसमें भी बहुत सारे व्हाइट बॉल प्लेयर्स भी आपको देखने मिलेंगे जो रेगुलरली जाके वहां पे खेलते हैं। तो ये हो गई आपकी tournament नंबर दो। तीसरी tournament जो सबसे इंपॉर्टेंट मानी जाती है, it just like a similar to IPL जहां पे england cricket आता है, and that's NatWest vitality blast. तो ये ये tournament में भी आप देखेंगे कि बहुत सारे बहुत सारे ओवरसीज प्रोफेशनल प्लेयर्स, जैसे you know ये साल मैंने सुना है कि टिम डेविड फ्रॉम सिंगापुर जब भी मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हैं, he is also been signed for Vitality Blast and all. तो you know बहुत कॉम्पिटिटिव लेवल का cricket tournament cricket tournaments county cricket में होता है और इसीलिए हम कहते हैं कि county cricket में कॉन्ट्रैक्ट मिलना बहुत मुश्किल होता है। तो और रिसेंटली हमको ये भी पता चला कि Hasan Ali is been signed with Lancashire county, तो it is going to be a fun to see James Anderson and Hasan Ali bowling <clears throat> together in the county cricket. तो you know एक दर्जा जो है county cricket का, uh, मैं ये आपको tournaments के बारे में इसलिए बता रहा हूं कि देखो कितना फॉर्मेट जो है इनका, एक वनडे का फॉर्मेट है, एक टी ट्वेंटी का फॉर्मेट है और एक डेज cricket का फॉर्मेट है। तो एज ए बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेयर वहां पे डेवलप होने के लिए भी जाते हैं, क्योंकि उनको एक अलग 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 फॉर्मेट के हिसाब से खेलने मिलता है। जैसे कोई प्लेयर हो, उसको व्हाइट बॉल की तैयारी अगर करने हो तो he can get a contract, international player अगर हो तो he can get a contract for white ball cricket, या टी ट्वेंटी के लिए उनको बेहतर बनना है तो टी ट्वेंटी cricket के लिए विटालिटी ब्लास्ट है। रेड बॉल अगर टेस्ट cricket के लिए उनको तैयार होना है तो they they can go and play county championship cricket. तो tournament number one county championship, दूसरा royal London one day cup और तीसरा आपका NatWest vitality blast. तो ये tournaments होते हैं जिसमें दिग्गज overseas professional players England county cricket में as a overseas professional player के बतौर दौर पे खेलते हैं। और यही मुझे आपको आज बताना था एंड I hope ये आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करिए और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you very much for watching this video. जय हिंद।